हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके अपने YouTube channel online study news में आप सभी लोगों का स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज मैं लेकर आया हूँ राजस्थान के सभी दुर्गों के बारे में महत्वपूर्ण क्वेश्चन, यानी कि जीरो लेवल से इस को स्टार्ट करेंगे दोस्तों यहाँ पर, और यहाँ पर सभी जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर कम्प्लीटली होने वाले हैं आप लोगों के लिए। तो दोस्तों चलो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। अगर आप लोग जीरो लेवल से किसी कॉन्सेप्ट को पूरा करते हैं तो वो कॉन्सेप्ट आपके लिए हमेशा के लिए याद हो जाएगा, और अगर आप लोग बीच में से उठा के पढ़ते हो तो यहाँ पर आपको कुछ हाथ नहीं लगेगा। तो सबसे पहले जीरो लेवल से पढ़ना स्टार्ट कर दो, सारा कॉन्सेप्ट क्लियर करना स्टार्ट कर, <coughs> स्टार्ट कर दो, तो तभी जाके हर कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होंगे और मैं हर कॉन्सेप्ट आपको क्लियर कराऊंगा दोस्तों। तो सबसे पहले पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर देख लीजिए। किस राजपूत राजा को स्थापित कला का संरक्षण कहा जाता है, संरक्षक कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट हो जाएगा, राणा कुंभा को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान के किस किले को जल दुर्ग की श्रेणी में रखा गया है? बताइए। तो कौन सा दुर्ग है जो कि जल श्रेणी में रखा गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर गागरोन दुर्ग, जो कि एक ऐसा दुर्ग है जल श्रेणी में रखा गया है जिसको जल दुर्ग भी कहा जाता है। गागरोन दुर्ग झालावाड़ में है। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान में अशोक स्थापित कला के अवशेष कहाँ प्राप्त हुए हैं? बहुत बार <coughs> बहुत बार क्वेश्चन पूछ लिया गया है दोस्तों ये, तो यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा विराटनगर जयपुर में। यहाँ पर अशोक स्थापित कला के जो नमूने हैं वो प्राप्त हुए हैं दोस्तों यहाँ पर। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, तारागढ़ किला स्थित है, बताइए तारागढ़ किला स्थित है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बूंदी में हो जाएगा तारागढ़ किला। मीरान साहब की दरगाह स्थित है, कौन से दुर्ग में ये दरगाह स्थित है बताइए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मीरान साहब की जो दरगाह है वो तारागढ़, तारागढ़ दुर्ग अजमेर में स्थित है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा सी, एकदम सही हो जाएगा सी। दो तीन बार जरूर रट लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पर सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे और सारे प्रश्न हर कॉन्सेप्ट के क्लियर होने वाले हैं आपके हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहे। मीठे साहब की दरगाह स्थित है, मिट्ठे शाह की दरगाह स्थित है, बताइए किस दुर्ग में स्थित है? तो ये जो दरगाह है ये गागरोन दुर्ग झालावाड़ में स्थित है, मीठे शाह की दरगाह। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पर कितने लोगों ने आंसर दिया है। तो यहाँ पर देखिए यानी कि तीन हजार पाँच सौ चौदह अभ्यर्थियों ने इसका सही आंसर दिया है। अगला क्वेश्चन है, मयूर ध्वज गढ़ को गढ़ चिंतामणि कहा जाता है, बताइए किसको गढ़ चिंतामणि <laughs> कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मेहरानगढ़ दुर्ग जोधपुर को। तो इसका सही आंसर देखिए कितने लोगों ने दिया है, यानी कि चार हजार छह सौ तीस लोगों ने इसका सही आंसर दिया है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, अचलगढ़ दुर्ग का पुनर्निर्माण करवाया था, तो बताइए किसने करवाया था अचलगढ़ दुर्ग का निर्माण? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट हो जाएगा, यानी कि कुंभा ने अचलगढ़ निर्माण, अचलगढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया। तीन हजार सात सौ छब्बीस लोगों ने इसका सही आंसर दिया है।
नेक्स्ट है मैग्नीज दुर्ग अजमेर का निर्माण कराया गया था, बताइए कहां पर करवाया गया था, तो किसने करवाया गया था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा यानी कि मैग्नीज दुर्ग एकमात्र ऐसा दुर्ग है जो कि मुस्लिम पद्धति पर आधारित दुर्ग है राजस्थान का। तो ये किसने बनवाया था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा अकबर ने बनवाया था मैग्नीज दुर्ग अजमेर में दोस्तों। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा, डी ऑप्शन नंबर राइट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सत्ताईस सौ तैंतीस लोगों ने सही आंसर दिया है। अगला है ढाई साके के लिए प्रसिद्ध दुर्ग कौन सा है जिसमें ढाई साके हुए थे, कौन सा है, तो इसका सही आ जाएगा दोस्तों यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा सोनारगढ़ जैसलमेर, जिसमें ढाई साके हुए थे। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट हो जाएगा। अगला है राजस्थान का बेलोरो कहा जाता है, बताइए किसको कहा जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा भैंसोरगढ़ को, राजस्थान का बेलोरो कहा जाता है। नेक्स्ट है इंदिरा गांधी ने आपातकाल के दौरान खजाना ढूंढने के लिए किस दुर्ग की खुदाई करवाई थी। दोस्तों ये तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपने पढ़ा होगा, इसके बारे में सुना होगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा जयगढ़ दुर्ग। जयगढ़ की जयगढ़ दुर्ग की खुदाई करवाई थी और यहाँ से बहुत अधिक धन को इंदिरा गांधी के समय यहाँ से निकाला गया था और यहाँ पर ऐसा माना जाता है कि वो धन इटली भेज दिया गया है। लगभग यहाँ पर सौ ट्रक सोने से लदे हुए भेजे गए थे यहाँ से और आज तक उस धन का कोई पता नहीं चला था। इंदिरा गांधी के शासनकाल में ये खुदाई करवाई गई थी दोस्तों यहाँ पर जयगढ़ दुर्ग जो कि जयपुर में है। अगला है चौरासी खंभों की छतरी स्थित है। देखिए ये चौरासी खंबे की छतरी है, अस्सी खंभों की छतरी है और ये रणथंभौर की छतरी है, बत्तीस खंभों की छतरी है। इनके इन प्रश्नों को तो अच्छे से रट लो, ये बार बार पूछे जाते हैं। राजस्थान पुलिस में यही क्वेश्चन तीन बार रिपीट हो चुका है अब भी। नेक्स्ट है तो ये चौरासी खंभों की छतरी है, बूंदी में हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा, <coughs> ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा बी ऑप्शन बूंदी में है। अगला है पटवा की हवेली और सालिम सिंह की हवेली स्थित है, तो कहाँ है, तो ये है जैसलमेर में। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है गढ़बीडली और राजस्थान का <coughs> राजस्थान का जिब्राल्टर है, जिब्राल्टर कहलाता है, तो बताइए कहाँ पर हो जाएगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा गठबीडली कहते हैं तारागढ़ दुर्ग अजमेर को कहा जाता है। पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करा रहा हूं दोस्तों यहाँ पर, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। बहुत सारे कॉन्सेप्ट करवाऊंगा दोस्तों, राजस्थान में बेहतर कॉन्सेप्ट है और मैं आपको बेहतर कॉन्सेप्ट हमारे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से कराऊंगा। दोस्तों राजस्थान की स्थिति संभाग हो चुकी है, यहाँ पर भौतिक प्रदेश हो चुका है, यहाँ पर संभाग हो चुका है, अब दुर्ग हम करा रहे हैं दोस्तों यहाँ पर। नेक्स्ट है गागरोन दुर्ग, गागरोन का जल दुर्ग स्थित है, कहाँ पर है बताइए, तो ये है झालावाड़ में हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है नाहरगढ़ दुर्ग बनवाया था, किसने बनवाया था नाहरगढ़ दुर्ग, तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर नाहरगढ़ दुर्ग सवाई जयसिंह ने बनवाया था, जयपुर में हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट है भूपत भाटी द्वारा निर्मित भटनेर दुर्ग स्थित है, तो कहाँ पर है ये भटनेर दुर्ग, तो ये भटनेर दुर्ग हो जाएगा हनुमानगढ़ दुर्ग में, सॉरी हनुमानगढ़ में।
ये दूसरी शताब्दी में बनवाया गया था, भूपत भाटी द्वारा बनवाया गया था, हनुमानगढ़ में बनवाया गया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, सवाई मा सवाई माधोपुर द्वितीय ने सवाई माधोपुर द्वितीय ने किस दुर्ग में अपनी नौ पासवानों के लिए एक जैसे नौ महलों का निर्माण करवाया था? तो यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा नाहरगढ़ में। उनकी नौ रानियां थीं, उनके लिए एक जैसे महलों का निर्माण करवाया था इस शासक ने। किसने? माधो सिंह ने करवाया था दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। लोहागढ़ दुर्ग बनवाया था, किसने बनवाया था लोहागढ़ दुर्ग? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सूरजमल जाट ने बनवाया गया था <coughs> भरतपुर। भरतपुर नवीनतम दुर्ग है दोस्तों यहाँ पर, और सूरजमल जाट ने इसको लोहागढ़ दुर्ग के नाम से जाना जाता है। अंग्रेजों ने इसको एक बार उड़ाने का प्रयास किया था बारूद से, लेकिन वहाँ पर असफल हुए थे, इसलिए कहा जाता है लोहागढ़ दुर्ग। वैसे तो ये मिट्टी से बना हुआ दुर्ग है, लेकिन इसको लोहागढ़ के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, राजस्थान का अज, अजय दुर्ग कहलाता है। बताइए कौन सा है राजस्थान का अजय दुर्ग? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों अजय दुर्ग कहा जाता है लोहागढ़ दुर्ग को। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर लोहागढ़ दुर्ग इसका सही आंसर हो जाएगा। अजयगढ़ दुर्ग को लोहागढ़ दुर्ग कहा जाता है। इसको कोई भी नहीं जीत पाया था, इसलिए इसको अजय दुर्ग के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, अन्य दुर्ग सब नंगे हैं जबकि यह दुर्ग बख्तरबंद है। ये अबुल फजल ने यह बात किस दुर्ग के लिए कहा था? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा रणथंभौर दुर्ग के लिए कहा था अबुल फजल ने। क्यों कहा था? क्योंकि देखो इधर तो हो जाएगी, यहाँ पर देखो ये पहाड़ियों से घिरा हुआ है, यहाँ पर ये चारों तरफ सात पहाड़ियाँ हैं और ये सात पहाड़ियों से ये जो दुर्ग है, ये जो दुर्ग है ये घिरा हुआ है दोस्तों यहाँ पर, यानी कि अरावली पहाड़ियों से घिरा हुआ है सभी जो दुर्ग है यहाँ पर, इसलिए इसको बख्तरबंद कहा जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, कुंभलगढ़ दुर्ग कितनी लंबी दीवारों से घिरा हुआ है? बताइए, राजस्थान पुलिस में पूछ लिया गया है 2013 की एग्जाम में, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों 36 किलोमीटर, यानी कि जो कुंभलगढ़ दुर्ग है, यानी कि ये कुंभलगढ़ दुर्ग है, इसके चारों ओर यानी कि 36 किलोमीटर की परिधि है, यानी कि जो चौड़ी है दोस्तों ये लगभग इतनी चौड़ी है जिस पर एक साथ यानी कि चार घुड़सवार एक साथ दौड़ सकते हैं। तो ये कुंभलगढ़ <coughs> कुंभलगढ़ दुर्ग है। और यहाँ पर देख लीजिए इस कुंभलगढ़ में एक छोटा सा दुर्ग और है जिसको कटारगढ़ दुर्ग के नाम से भी जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा 36 किलोमीटर हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट है, बीकानेर के जूनागढ़ दुर्ग का निर्माण कराया था, किस शासक ने करवाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा राय सिंह ने करवाया था। दोस्तों सभी दुर्ग कंप्लीट करवा रहा हूं मैं हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप लोगों के लिए, तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। नेक्स्ट है, जयमल व फत्ता की गजारूढ़ मूर्तियां किस किले के दरबार में स्थित है? तो दोस्तों ये है जूनागढ़ दुर्ग, ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा सी। जब आपको पता है अकबर के समय चित्तौड़ पर आक्रमण करवा कर, किया था यानी कि पंद्रह सौ सड़सठ में, तो उस वक्त यहाँ पर जयमल और फत्ता वीरता से यहाँ पर वीरगति को प्राप्त हो गई, लेकिन अकबर ने यहाँ पर बहुत शर्मिंदा हुआ। अकबर ने इस दुर्ग में बहुत यानी कि इतना काट मार की थी, बहुत यहाँ आम जनता को बहुत नुकसान पहुँचाया था पहुँचाया था, इसलिए उसको, उसको दबाने के लिए, उसको दबाने के लिए थोड़ा जयमल और फत्ता की मूर्तियों का निर्माण करवाया था ताकि उनको ये कलंक यहाँ से कलंक ना लगे जूनागढ़ दुर्ग में। नेक्स्ट है कुंभलगढ़ दुर्ग में स्थित वह दुर्ग जिसे मेवाड़ की तीसरी आंख कहा जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा कटारगढ़ दुर्ग। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा सी, कटारगढ़ दुर्ग है। मैंने इसके बारे में अभी बताया है। राजस्थान का जल दुर्ग है, कौन सा है जल दुर्ग? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों राजस्थान का जल दुर्ग हो जाएगा यहाँ पर, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा गागरोन दुर्ग एक यहाँ पर जल दुर्ग हो जाएगा। नेक्स्ट है लोहागढ़ दुर्ग उदाहरण है, किसका उदाहरण है बताइए? तो लोहागढ़ जो दुर्ग है वो किसका उदाहरण है? तो ये दुर्ग है जो पारिख दुर्ग है, यानी कि पारिख दुर्ग कैसा होता है मैं बताता हूँ। देखिए ये यहाँ पर दुर्ग है तो इसके चारों ओर यानी कि खाई है, उसको पारिख दुर्ग कहा जाता है। और इस खाई में, इस खाई में एक सुजान गंगा बह रही है दोस्तों, यहाँ पर ये सुजान गंगा से घिरा हुआ है ये दुर्ग लोहागढ़ दुर्ग, तो इसलिए इसको क्या कहते हैं पारिख दुर्ग के नाम से जाना जाता है। यानी कि एक चारों तरफ इसके खाई है तो इसलिए पारिख दुर्ग कहा जाता है। जूनागढ़ भी एक पारिख दुर्ग है बीकानेर में। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है सोनागढ़, सोनारगढ़ किस श्रेणी का दुर्ग है बताइए? गिरी दुर्ग, धानवंत दुर्ग, पारिख दुर्ग या स्थल दुर्ग? तो इसका सही आंसर हो जाएगा धानवंत दुर्ग। धानवंत दुर्ग वो होता है जो यानी कि मिट्टियों से घिरा हुआ है, यानी कि रेत जिसके चारों ओर रेत ही रेत हो, वो धानवित दुर्ग है जो कि रेगिस्तान में है होते हैं, वो दुर्ग होते हैं, वो धानवित दुर्ग कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट हो जाएगा। गढ़ गणेश जी त्रिनेत्र धाम किस दुर्ग में स्थित है तो बताइए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रणथंभौर दुर्ग में। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है कुमारपाल प्रबंधक के अनुसार चित्तौड़गढ़ किले का निर्माण करवाया था। आपके पास <coughs> दो ऑप्शन है जिसमें आप कंफ्यूज हो रहे होंगे, सही बताइए दोस्तों। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चित्रांग मौर्य ने। ध्यान रख लेना, ऑप्शन दे दिया गया है, पहले चित्रांगद मौर्य भी दे दिया गया है, चित्रांग मौर्य भी दिया जाता है, लेकिन इसका सही आंसर हो जाएगा चित्रांग मौर्य है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा, चित्रांग मौर्य हो जाएगा। नेक्स्ट है राजस्थान का गौरव कहलाने वाला <laughs> किला है, राजस्थान का गौरव कहलाने वाला किला है, तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा चित्तौड़गढ़। जी हाँ, जिसको राजस्थान का गौरव कहा जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा सी। नेक्स्ट है जैसलमेर के किले को कहा जाता है, बताइए क्या कहा जाता है? स्वर्णगिरी, सोनारगढ़, सोनार का किला या गढ़पीटली? तो इसका सही आंसर हो जाएगा यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर सोना का किला। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा सोनार का किला हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान में गेटोरों की छतरी किस वंश के राज परिवार से संबंधित है? तो बताइए गेटोरों की छतरी है वो किस राजवंश के परिवार से संबंधित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर जयपुर में है ये, और ये कछवा शासकों से संबंधित है, यानी कि गेटोरों की छतरी का संबंध है कछवा वंश से है। नेक्स्ट है, सर थॉमस रो ने अपना परिचय मुगल सम्राट जहांगीर को किस स्थान पर दिया है, दिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों मैग्नीज दुर्ग अजमेर में दिया था। यहाँ पर मैग्नीज दुर्ग में सबसे पहले सर थॉमस जहांगीर से मिला था और वहाँ पर व्यापार करने की अनुमति ली थी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा दोस्तों। मैग्नीज दुर्ग है जो कि अजमेर में है, अकबर द्वारा निर्माण करवाया था। नेक्स्ट है, राज्य के किस किले को स्वर्णगिरी कहा जाता है? तो बताइए स्वर्णगिरी किस किले को कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर जालौर के, जालौर किले को स्वर्णगिरी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा बी। जी हाँ, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, अबुल फजल ने किस दुर्ग के विषय में लिखा है कि यह दुर्ग इतना ऊंचा है कि नीचे से ऊपर देखने में सिर की पगड़ी गिर जाती है? कौन सा दुर्ग है जिसे नीचे से ऊपर देखने पर सिर की पगड़ी गिर जाती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर कुंभलगढ़ कटारगढ़ दुर्ग। अगर कुंभलगढ़ कटार दुर्ग को आप नीचे से देखोगे तो यहाँ पर आप सर पे कुछ भी रखा हो वो गिर जाएगा, यानी कि उसके बारे में कहा था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हवा महल का निर्माण करवाया था। तो हवा महल का निर्माण करवाया था ये प्रताप सिंह ने करवाया था दोस्तों यहाँ पर, यानी कि 1799 में करवाया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा प्रताप सिंह। नेक्स्ट है, किस दुर्ग को राजस्थान का वेलोरो कहा जाता है? तो बताइए किस दुर्ग को राजस्थान का वेलोरो कहा जाता है? तो ये भैंसोरगढ़ को राजस्थान का वेलोरो कहा जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? तो बताइए जो मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण था वो किसने करवाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा चौदह सौ उनसठ में करवाया था दोस्तों यहाँ पर, इसका राव जोधा ने करवाया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा ए ऑप्शन। नेक्स्ट है, राजस्थान में अकबर की मस्जिद स्थित है, तो कहाँ पर है ये मस्जिद है जो कहाँ पर है बताइए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा राजस्थान में आमेर में अकबर की मस्जिद स्थित है, ना कि अजमेर में है दोस्तों। देखिए यहाँ पर भी कंफ्यूज हो रहे हैं बहुत सारे स्टूडेंट। देखो अजमेर यानी कि यहाँ पर दो हज़ार पचहत्तर लोगों ने अजमेर दिया है और यहाँ पर चौदह सौ सत्तर लोगों ने इसका सही आंसर दिया है आमेर। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी राइट हो जाएगा। देवी कुंड की छतरियाँ किन की याद में निर्मित की गई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बताइए, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बीकानेर के राजाओं की याद में बनाई गई थी देवीकुंड की छतरियाँ। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा सी। देखिए कितने आंसर दिए हैं यहाँ पर, पंद्रह सौ तिहत्तर लोगों ने इसका सही आंसर दिया है, बाकी लोगों ने दिया है जैसलमेर और यहाँ पर जोधपुर और यहाँ पर देखिए कोटा। अभी भी कंफ्यूज है दोस्तों यहाँ पर, तो प्लीज़ इनको अच्छे से रट लीजिए, ये बार बार एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। अगला देखते हैं क्वेश्चन, जैसलमेर की पटवों की हवेलियों क्यों प्रसिद्ध है? पूरे राजस्थान में ये हवेलियां प्रसिद्ध है और बार बार एग्जाम में दोहराई जाती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा यानी कि जो हवेलियाँ है वो यहाँ पर पत्थर की जालियों की कटाइयों के कारण प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। देखिए उपयोग सभी भी दे रखा है, देखिए कितने लोगों ने यहाँ पर देखिए यहाँ पर उन्नीस सौ इक्यानवे दिया है, लेकिन जो मेन जो सही माना जाता है वो पत्थरों की जालियों की कटाई मानी जाती है इन हवेलियों, इसलिए प्रसिद्ध है ये। भव्य प्रसादों में सुंदर तो सभी है, तो ये तो सभी है, लेकिन जो अलग पहचान है वो पूछी गई है यहाँ पर किस लिए प्रसिद्ध है, तो इसलिए प्रसिद्ध है यहाँ पर पत्थरों की जालियों के लिए। अन्नपूर्ण देवी किस राज परिवार की आराध्य देवी है, तो बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर कछवाहा राज, कछवाहा शासकों की आराध्य देवी मानी जाती है। यहाँ पर कौन, अन्नपूर्ण देवी का मंदिर भी यहाँ पर जयपुर में है, जो कि यहाँ पर कछवाहा शासक दुल्हे राम ने इसका निर्माण करवाया था। नेक्स्ट है वह लोक देवता जिसे गोंगाजी की गोंगाजी की भांति नागों का देवता के रूप में प्रसिद्धि प्राप्त है, तो ये है तेजाजी हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा तेजाजी। नेक्स्ट है निम्न में से किन दुर्गों का नाम तारागढ़ है, तो बताइए तारागढ़ किन दुर्गों का नाम है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा अजमेर बीकानेर, अजमेर बूंदी, अजमेर कोटा या अजमेर अलवर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर अजमेर और बूंदी में, यानी कि राजस्थान में जो तारागढ़ दुर्ग है <coughs> वो दो दुर्ग है, यानी कि एक तो है अजमेर में और एक है बूंदी में, इनको ध्यान रख लेना। ऑप्शन में ऐसे भी दिया जाता है और ऑप्शन में यहाँ पर उपयुक्त में से दोनों भी मिल सकते हैं आपको, ध्यान रख लेना। ये जो तारागढ़ दुर्ग है वो यहाँ पर दो दुर्ग है, यहाँ पर बूंदी में और अजमेर में। नेक्स्ट है राजस्थान का सबसे अधिक बुर्जों वाला किला कौन सा है, तो बताइए कौन सा किला है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा जैसलमेर में निन्यानवे बुर्ज है और निन्यानवे बुर्ज में वहाँ पर आम जनता निवास करती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा, यानी कि बुर्ज बोलते हैं जैसलमेर। जब आप दुर्ग में प्रवेश करते हैं तो उसमें छोटे-छोटे बुर्ज बने हुए हैं जिसमें आम पब्लिक निवास करती है, यानी कि घरों को ही बुर्ज कहा जाता है, लेकिन वो दुर्ग के जो आम रास्ता है उसमें बने हुए हैं, तो ये जैसलमेर में है। नेक्स्ट है लालगढ़ पैलेस कहाँ स्थित है, तो जो लालगढ़ पैलेस है वो कहाँ पर स्थित है, ये है, इसका सही आंसर हो जाएगा बीकानेर में है। लाल सिंह की याद में बनवाया गया था दोस्तों, यहाँ पर लालगढ़ पैलेस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा, बीकानेर में स्थित है। नेक्स्ट है राजस्थान का दक्षिण पूर्वी द्वार किसे कहते हैं, राजस्थान का दक्षिण पूर्वी द्वार किसे कहते हैं, तो बताइए दक्षिणी पूर्वी द्वार कहा जाता है, तो वो कहा जाता है दोस्तों यहाँ पर चित्तौड़गढ़। देखिए दोस्तों यहाँ पर दक्षिणी पूर्वी द्वार इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो मेन पहले जो दुर्ग था, मेन जो पहले दुर्ग था यही था चित्तौड़ में, यानी कि दक्षिण पूर्व में एक ही दुर्ग था और एक ही दुर्ग है, यानी कि यानी कि चित्तौड़ का दुर्ग हो जाएगा दोस्तों, इसलिए इसको यहाँ पर जो ये पूर्वी द्वार कहा जाता है, दक्षिण पूर्वी द्वार कहा जाता है। इसका सही आंसर हो जाएगा चित्तौड़। पूछ लिया गया है ख्वाजा मुद्दीन चिश्ती का मकबरा किसने बनवाया गया था, तो ये बनवाया गया था यहाँ पर गयासुद्दीन ने बनवाया गया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है रेगिस्तान में निर्मित दुर्ग को कहा जाता है, तो बताइए क्या कहा जाता है, तो ये यहाँ पर धानवंत दुर्ग कहा जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है गागरोन दुर्ग किस श्रेणी में आता है? गागरोन दुर्ग है वो किस श्रेणी में आता है? बहुत बार रिपीट हो चुका है ये क्वेश्चन। तो ये जो दुर्ग आता है वो जल दुर्ग की श्रेणी में आता है, गागरोन दुर्ग, जो कि झालावाड़ में बना हुआ है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा बी, ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है लोहागढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? तो ये सूरजमल जाट ने करवाया था लोहागढ़ दुर्ग का निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तारागढ़ किले का सबसे ऊंचा भाग कहलाता है। तो बताइए सबसे ऊंचा भाग कौन सा है तारागढ़ किले का? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर तारागढ़ किले का मीरान साहब की दरगाह सबसे ऊंची पर स्थित है। यानी कि आपने कभी अजमेर गए हो तो वहां पर एक नाग पहाड़ है और उसी नाग पहाड़ पर ये तारागढ़ दुर्ग है और मीरान साहब की दरगाह भी स्थित है। यहाँ पर आप नीचे से भी देख सकते हो और ऊपर जाके भी देख सकते हो। अभी फिलहाल उसमें लिफ्ट की सुविधा लगाए जा रही है दोस्तों। यहाँ पर ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है राजस्थान का एकमात्र दुर्ग जो कि मुस्लिम पद्धति पर निर्मित है, बताइए कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मैग्नीज दुर्ग। मैग्नीज दुर्ग राजस्थान का एकमात्र ऐसा दुर्ग है जो कि मुस्लिम पद्धति पर आधारित निर्मित दुर्ग है, जो कि अकबर ने इसका निर्माण करवाया था अजमेर में। नेक्स्ट है जंतर मंतर क्या है? तो बताइए एक जंतर मंतर क्या है? तो ये प्रसिद्ध अभ्यारण्य है, वैधशाला है, दुर्ग है, भूल भुलैया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जंतर मंतर वैधशाला है दोस्तों। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा, जयपुर में है जंतर मंतर वैधशाला है। अगला है मीरान साहब की दरगाह किस दुर्ग में स्थित है? मीरान साहब की दरगाह किस दुर्ग में है? तो ये हो जाएगा दोस्तों अजमेर दुर्ग में है, मीरान साहब की दरगाह हो जाएगी। नेक्स्ट है किलकिला शंभुबाण गजनबी प्रसिद्ध तोप किस दुर्ग में है? तो बताइए ये जो है वो यहाँ पर मेहरानगढ़ में हो जाएंगे। ये जो तीनों तोप है यानी कि किलकिला शंभुबाण गजनबी ये प्रसिद्ध तोप है और ये मेहरानगढ़ दुर्ग में रखी हुई है दोस्तों यहाँ पर। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। अगला है निम्न में से किस स्थान पर एक जैसे नौ महल बनाए गए हैं? तो बताइए यहाँ पर घुमा फिरा कर क्वेश्चन पूछे गए थे एग्जाम में, वही क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आया हूँ और जीरो लेवल से आपको पूरी मंजिल तक पहुंचाना मेरा लक्ष्य रहेगा और इसलिए जीरो लेवल से क्वेश्चन उठाए है मैंने और बिल्कुल ऐसा क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा जो यहाँ पर बनने लायक नहीं है। सारे क्वेश्चन आपको मैंने बता रहा हूँ, एक एक क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए। निम्न में से किस स्थान पर नौ महल बने हुए हैं? तो ये नाहरगढ़ जयपुर में जो कि माधो सिंह ने बनवाए थे, मैंने आपको बता दिया नौ रा, नौ रानियों के महल बनाए थे, एक जैसे बनाए गए थे दोस्तों यहाँ पर। इसका भी एक लॉजिक है बनाने में, यानी कि ये एक जैसे नौ महल क्यों बनाए गए थे। देखिए जब माधो सिंह की एक पत्नी ने पत्नी के लिए एक महल का निर्माण करवाया था तो बाकी जो रानियां था रानी थी वो रूठ गई थी इनसे, तो उन्होंने के महलों का निर्माण करना चाहिए, हमें भी बनाना चाहिए। तो माधो सिंह ने एक जैसे नौ रानियों के लिए नौ महलों का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट है मेवाड़ की तीसरी आंख कटारगढ़ दुर्ग स्थित है, तो ये कुंभलगढ़ में है, आपको सबको पता है। निम्नलिखित में से किस दुर्ग का निर्माण परमार शासकों ने करवाया था? तो बताइए परमार शासकों ने किस दुर्ग का निर्माण करवाया था? ये कोटड़ा का किला करवाया था दोस्तों। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा ए। नेक्स्ट है चूरू के किले का निर्माण सोलह सौ चौरानवे में किसने करवाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर, यानी कि ठाकुर कुशाल सिंह ने करवाया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा, ठाकुर कुशाल सिंह ने करवाया था। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा दुर्ग मेसा के पठार पर स्थित है? चित्तौड़गढ़ है, आपको सबको पता है। अनूप महल, करण महल स्थित है, तो बताइए दोनों महल कहाँ पर स्थित है? तो ये दोनों महल हो जाएंगे बीकानेर में हो जाएंगे, अनूप महल और करण महल बीकानेर में हो जाएंगे। नेक्स्ट है गौरा बादल महल स्थित है, तो बताइए गौरा बादल महल कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा चित्तौड़ के दुर्ग में गौरा बादल महल स्थित है। आपको पता होगा कि गौरा और बादल कौन थे, ये तो सब जानते हैं दोस्तों यहाँ पर। नेक्स्ट है विनय विलास है, तो विनय विलास अलवर में हो जाएगा। नेक्स्ट है केसरबाग की छतरियाँ हैं, केसरबाग की छतरियाँ बूंदी में हो जाएगी। नेक्स्ट है अलवर में अस्सी खंभों की छतरी का निर्माण किस शासक द्वारा करवाया था? तो बताइए यहाँ पर किस शासक द्वारा करवाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर, यानी कि महा महाराजा विनय सिंह ने करवाया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा ए, विनय सिंह ने करवाया था दोस्तों यहाँ पर। नेक्स्ट है रणथंभौर में बत्तीस खंभों की छतरी का निर्माण किसने करवाया था? तो बताइए बत्तीस खंभों की छतरी का निर्माण यानी कि जो यहाँ पर किस शासक ने करवाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों हमीर देव चौहान ने अपने पिता की याद में बत्तीस खंभों की छतरी का निर्माण करवाया था दोस्तों। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है सुजानगढ़ दुर्ग स्थित है, तो कहाँ पर है ये जो सुजानगढ़ दुर्ग है वो कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उदयपुर में हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा बी। तो इस तरह से नेक्स्ट है माधोराज का किला स्थित है, तो बताइए कहाँ पर हो जाएगा माधोराज का किला है? ये हो जाएगा माधोराज का किला हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर जयपुर में हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा यानी कि जयपुर। नेक्स्ट है अजमेर में मैग्नीज दुर्ग का निर्माण किस शासक द्वारा करवाया गया था? तो बताइए अजमेर में मैग्नीज दुर्ग का निर्माण किस शासक द्वारा करवाया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अकबर के द्वारा करवाया गया था दोस्तों यहाँ पर। नेक्स्ट है ग्वालियर दुर्ग की कुंजी कहा जाता है, ग्वालियर ग्वालियर दुर्ग की कुंजी कहा जाता है किसको कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मंडरायल दुर्ग को ग्वालियर दुर्ग की कुंजी कहा जाता है दोस्तों यहाँ पर। और रणथंभौर दुर्ग की कुंजी जाहिन दुर्ग को कहा जाता है। ये कुंजी के एक दो बार पूछ लिए गए हैं। अजबगढ़ दुर्ग स्थित है तो ये अलवर में हो जाएगा, अजबगढ़ दुर्ग है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए निम्न में से कौन सा दुर्ग सीकर में है? तो ये लक्ष्मण दुर्ग हो जाएगा। नेक्स्ट है राजस्थान का वह दुर्ग जो बनास, बेड़च और मैनाल नदी के संगम पर स्थित है, तो बताइए कौन सा दुर्ग है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर यानी कि मांडलगढ़ दुर्ग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा, मांडलगढ़ दुर्ग हो जाएगा। नेक्स्ट है बीकानेर के किस शासक ने भटनेर दुर्ग पर अधिकार करके भटनेर का नाम हनुमानगढ़ रख दिया था? तो बताइए किसने रख दिया था? तो ये सूरत सिंह ने रख दिया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर राइट हो जाएगा यानी कि सूरत सिंह, सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है गटोरों की छतरी स्थित है, तो ये कछुआ वन से संबंधित है। तो इस तरह से मैंने आपको सारे दुर्ग से दुर्ग के संबंध में सारे क्वेश्चन बताए दोस्तों। यहाँ पर लगभग जो क्वेश्चन थे वो अस्सी क्वेश्चन थे दोस्तों। यहाँ पर आप बताइए हमें कमेंट के माध्यम से कि इन अस्सी प्रश्नों में से आपने कितने प्रश्नों के सही जवाब दिए हैं। तो प्लीज़ हमें कमेंट ज़रूर कीजिए और वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।
और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को शेयर करना ना भूलें दोस्तों। अगला कॉन्सेप्ट लेकर आएंगे हम बहुत ही जल्दी आप लोगों के लिए, और ये कॉन्सेप्ट है आपका सभी एग्जामों के लिए दोस्तों, रेट, पटवार, पुलिस और यहाँ पर second grade, first grade, third grade सभी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण है। यानी कि बड़ी से बड़ी एग्जाम में पूछ लिए गए क्वेश्चन है और छोटी से छोटी एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चन है दोस्तों। धन्यवाद सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत।